नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह। एक कहावत है कि अच्छी तस्वीर हजारों शब्दों के बराबर होती है, लेकिन वो तस्वीर तभी अच्छी होती है जब उसको अच्छे से कैद किया गया हो। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है त्रिलोचन सिंह कालरा, जो एक फोटो जर्नलिस्ट है, एक एक्टर है और एक लेखक भी हैं। आइए जानते हैं उनसे कैसे रहा उनका फोटोग्राफी का ये सफर। त्रिलोचन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Trilochan जी, आप एक फोटो जर्नलिस्ट हैं, आपकी शुरुआत कैसे हुई फोटो जर्नलिस्ट में?
जी। शुरुआत सभी की किसी न किसी प्रोफेशन में आने की होती है, तो मेरे मन में भी एक जुनून था। किसी ने मुझे कभी सजेस्ट किया था कि पाइनियर के एक फोटोग्राफर हैं मिस्टर प्रदीप शाह, उनके जैसा मैं चाहता हूँ तुम बनो। तो मुझे भी अपना नाम देखने का बहुत शौक़ था मीडिया में, तो शायद यही वजह रही होगी कि मैं शुरुआत में काम करने लगा और मैं चाहता था मेरी फ़ोटोग्राफ छपे। तो 86 के ईयर में स्वतंत्र भारत में मैं कॉम्पैक्ट कैम कैमरे से फ़ोटो शूट किया करता था और एक महीने में चार कॉलम में मेरी फ़ोटो छप जाती थी। तो इस तरह से मेरी शुरुआत हुई। मुझे अपना नाम अखबार में देखना अच्छा लग लगता था और वही चीज़ मुझे आगे ले आई।
जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा कि एक अच्छी तस्वीर जो है हज़ारों शब्दों के बराबर होती है, उसको किसी शब्दों की ज़रूरत नहीं होती, वो अपने आप ही सारी सच्चाई बयां कर देती है।
जी जी। जी।
तो आपने जो कई तस्वीरें खींची हैं, कुछ तस्वीरों पे प्रकाश डालिए।
तस्वीरें तो सबको अपनी बहुत पसंद होती है, लेकिन ये तस्वीर नवीसी का काम है। इसके अंदर आपको 14-15 घंटे काम करने की हिम्मत होनी चाहिए और लगातार सेकंड की सुई की तरह दौड़ना पड़ा है। और उसके कारण ये कि तस्वीरें कब आपको अच्छा नाम लेके देंगी, कब आपको रोज़मर्रा की रूटीन पिक्चर्स करनी है, तो हमेशा कोई भी पिक्चर्स आपको सेटिस्फाई करेंगी तो वो रूटीन से हट के होनी चाहिए। वो ऑफबीट हो, वो जर्नलिस्टिक शॉट हो सकती है जो रेयर किसी के पास ना हो, कैंडिड शॉट्स हो जो किसी के पास ना हो, वो तस्वीरें तो सेटिस्फाई करती हैं। इसलिए ऐसी बुक में बहुत सारी तस्वीरें मैंने शामिल तो नहीं की है, लेकिन फोटो जर्नलिज्म के चैप्टर में जो मैंने इस बुक में शामिल की हैं वो उसके अंदर कुछ तस्वीरें हैं। जो जी
आप एक फोटो जर्नलिस्ट हैं, एक एक्टर हैं और अब एक लेखक भी हैं। आपने किताब लिखी है, ये किताब किस सब्जेक्ट पे है, ज़रा बताएंगे हमारे दर्शकों को?
जी जी। चूँकि मेरा सब्जेक्ट फ़ोटो जर्नलिज्म का है, लेकिन फ़ोटोग्राफी मेरा विषय है, तो मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप कोई ऐसी बुक क्यों नहीं लिखते कि जो एक आम आदमी को हेल्प करे। तो फोटोग्राफी का शौक़ सबको है, लेकिन हर आदमी जो है वो तस्वीरों के साथ वो उसकी सेटिंग्स में उलझ जाता है। एक कैमरा कैसे वर्क करे, वो उसकी सेटिंग्स क्या होंगी। तो अगर मैंने ये बुक उन लोगों के लिए लिखी है और जो शौकिया फोटोग्राफी करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास तकनीक का अभाव है, सीखने का समय नहीं है, कहीं ट्रेनिंग नहीं ले सकते, तो इसलिए बहुत सरल भाषा में ये मैंने अपनी बुक लिखी है जिसका कैप्शन है रौशनी का तिलिस्म है फोटोग्राफी। तो ये उन लोगों के लिए है। मेरी इस बुक के साथ मैं कहूँगा कि इसे अगर आठ साल से और आठ साल की आयु से लेकर और कोई बुज़ुर्ग भी चाहे तो और ऐसा व्यक्ति जिसका फोटोग्राफी से कोई रिश्ता ना हो, तो वो भी इस बुक को पढ़ने के बाद फोटोग्राफी की बारीकियां जान सकता है। यही इस बुक की खासियत है, क्योंकि सरल भाषा में ये बुक मैंने दी है, रौशनी का तिलिस्म है फोटोग्राफी।
फोटोग्राफी आपका शौक था?
या फिर आप सिर्फ करियर बनाने के लिए इसमें आए कि फोटो जर्नलिस्ट?
फोटो जर्नलिज्म मेरा पैशन है, क्योंकि बिना पैशन के आप किसी काम में नहीं जा सकते। अगर मुझे फोटो जर्नलिज्म में ना आना होता तो मैं सिर्फ फोटोग्राफर कहलाना पसंद नहीं करता। सिर्फ बटन दबाना ही हमारा काम नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसको आपने कहा कि तीन हज़ार शब्द, वो तीन हज़ार शब्द में हमें वो फीलिंग्स पकड़नी पड़ती है, तब वो पिक्चर आती है, तब वो अखबार में पहले पन्ने पे जगह पाती है। अदरवाइज़ हमारी तस्वीरें अखबार के चौथे तीसरे पन्ने पे दम तोड़ देती हैं, वो रूटीन पिक्चर्स होती हैं। लेकिन कालजयी पिक्चर्स वही होती हैं जो सालों तक लोगों को याद रह रहती हैं। और शायद मैं ही क्या, हर तस्वीर नवीस ऐसा चाहता है कि उसकी तस्वीरें कालजयी हों, लंबे समय तक याद की जाए।
बिल्कुल। आप अपने करियर के बारे में ज़रा बताइए हमारे दर्शकों को।
जैसा कि आपसे मेरी बात पता चली आपको कि 86 से मैंने एज ए फ्रीलांस फोटोग्राफी शुरू की थी। 92 करीबन 89 में मैंने प्रतिदिन ज्वाइन किया एक साल के लिए। फिर उसके बाद मैंने राष्ट्रीय सहारा लॉन्च कराया 92 में। उसके बाद फिर मैंने एच टी लॉन्च कराया 96 के बाद, फिर Indian Express, Jansatta Express launch कराया। फिर वापस मैं एच टी में लौट के आया, एच टी से फिर दैनिक जागरण और दिल्ली तहलका। तो इस तरह करीबन 30 साल का हमारा वो कैरियर निकल गया, स्ट्रगल पीरियड काउंट नहीं किया। तो डेस्टिनी ले आई है तो मैं अखबार में काम करने के बाद बहुत खुश रहता रहता हूँ, लेकिन अब उसके साथ साथ कुछ ना कुछ ऐसा लगता है कुछ आपको नया करना चाहिए, कुछ नया करना चाहिए। तो वो थिएटर से जोड़ा, तो इस कारण मुझे बॉलीवुड की फिल्मों में कैरेक्टर रोल मिले और म्यूज़िक का शौक़ रहा। तो आप कुछ नया करें। और डेस्टिनी एकेडमिशन में ले आई तो Amity school of mass communication में जब मैंने दिल्ली तहलका छोड़ा, उससे बल्कि जब ये एस टी और जागरण में काम कर रहा था तो मैं गेस्ट फैकल्टी के तौर पे Amity school of mass communication में मैंने तीन साल पढ़ाया। फिर 2009 में दिल्ली तहलका छोड़ा, तो तब से मुसलसल मैं वही हूँ। तो नौ मैंने अब पत्रकारिता, फोटो पत्रकारिता छोड़ी है, लेकिन अब मैं वही विषय मास कम्युनिकेशन के स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ।
मतलब अब आपने ये चीज़ें छोड़ दी हैं, एज अ प्रोफेशन छोड़ दिया है, लेकिन अब आप युवाओं को इसकी शिक्षा दे रहे हैं।
बिल्कुल जी, कैमरा ज़रूर बंद हुआ लेकिन मेरी आंख बंद नहीं हुई है, क्योंकि यही हमें शॉट दिखाती है। वो अच्छा शॉट कहाँ है, जर्नलिस्टिक शॉट कब बनेगा ये नहीं बताएगा, वो आपको सेंस रखना पड़ता है।
आपको देखना पड़ेगा। जी, आपने बताया कि आपने बॉलीवुड में काम किया है। बॉलीवुड में किन कलाकारों के साथ आपने काम किया और क्या किया?
जी, बॉलीवुड का देखिए ऐसा कि थिएटर मेरा शौक़ था, तो हम लोगों ने स्ट्रीट प्ले बहुत किए थे। जन जनता पागल हो गई हमारा जो संघ था जिसके साथ हम लोग जुड़े थे, संघ मतलब जो उसका नाम था जन संस्कृति मंच, तो उसके तहत हम लोगों ने स्ट्रीट प्ले बहुत सारे किए। उसके बाद मुझे पहला जो ब्रेक मिला यहाँ पर एजुकेशनल टीवी है, शैक्षिक टीवी, उसके अंदर मुझे चूँकि मेरा लुक थोड़ा ब्रिटिश जैसा था तो मुझे फिरंगी को रेल मिलते रोल मिले, कभी जेलर का रोल मिला। लेकिन पहली फिल्म मिली मुझे मिली गिफ्ट जो लखनऊ में शूट हुई थी, उसमें मेरा रिसेप्शनिस्ट का रोल था। फिर उसके बाद मुझे मिली मैं मेरी पत्नी और वो राजपाल के साथ, उसमें मैं लेंसमैन हूँ। फिर मुझे मिली जेडी जिसके अंदर मेरा न्यूज़पेपर ओनर का रोल है। फिर मुझे मिली थप्पड़, उसमें मेरा उसमें मेरा डॉक्टर का रोल है। और एक फ़िल्म मिली मुझे और दासदेव, उसमें भी मेरा डॉक्टर का रोल है। और गुलाबो सिताबों में मेरा आर्कियोलॉजी ऑफिसर का रोल है। उसके अलावा अभी कागज़ टू फिल्म शूट हुई है अनुपम खेर साहब के साथ, उसमें मेरा डॉक्टर निगम का कैरेक्टर है। इसी तरह से एक फ़िल्म अभी ओके बाय डेटा करके शूट हुई है, उसके अंदर टूरिस्ट का रोल है। वेब सीरीज़ है काठमांडू कनेक्शन, माई और प्रयागराज। और इनमें क्या है कि हमारे छोटे छोटे कैरेक्टर होते हैं, तो हम फिल इन द ब्लैंक के रूप में काम करते हैं। कहीं हमारा गेटअप अच्छा लगता है, कहीं हमारे सर पे बाल कम हुए तो हमें रोल मिल गया, कहीं हम उस पर्सनालिटी में शूट कर सूट करते हैं, कहीं प्रोफेसर लग रहे हैं।
जी।
तो इस तरह की करीबन मेरी दस फिल्में हो जाएंगी आने वाले 2023 तक और चार वेब सीरीज़। तो मैं ये नहीं कह सकता कि मैं बहुत अच्छा एक्टर हूँ, लेकिन जो मुझे रोल दिया जाता है, अगर डायरेक्टर को अच्छा लगा तो इसका मतलब मेरा काम हो गया।
जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया।
जी
आप एक फोटो जर्नलिस्ट से आपने शुरुआत की और आप एक्टिंग में आपका अनुभव कैसा रहा?
जी। एक्टिंग में अनुभव तो ऐसा है कि फिल्म वाले जब आपको यहाँ आते हैं लेने तो थैंक्स टू यूपी गवर्नमेंट की यहाँ बॉलीवुड की तमाम फिल्में शूट होती हैं, इस कारण यूपी के आर्टिस्ट को काम दिया जाता है। लेकिन जब आप वहाँ पहुँच जाते हैं तो कम से कम बारह घंटे तेरह घंटे तक आपको रहना पड़ता है, भले ही आपका रोल ज़रा देर का हो, तो आपको वहाँ पूरा टाइम देना पड़ता है। तो मुझे लगता है कि फिल्म लाइन के अंदर जितना डेडिकेशन से काम होता है, अगर आप उनकी वर्किंग देख लें एक एक डिपार्टमेंट की, तो आपको लगेगा काश ऐसा डेडिकेशन अगर देश की पॉलिटिक्स में भी हो जाए तो बहुत अच्छा है। लेकिन एक्टिंग ये हमें सिखाती है कि आपका डायरेक्टर जो चाहता है वो करिए, अगर वो खुश है तो फिर आप एक्टर हैं, अगर आप नहीं हैं तो फिर जब वो डायरेक्टर खुश नहीं तो फिर हम भी खुश नहीं।
हाँ। जी बिल्कुल, आपने बताया कि किस तरीके से आपने फोटो जर्नलिस्ट से एक्टिंग तक का सफ़र तय किया और उसके बाद अब आप लेखक, आपने ये लेखनी लिखी है, अपनी एक पहली किताब आपने रोशनी की तिलिस्म है फोटोग्राफी, इसको लिखा है।
जी जी।
अगर मैं डिजिटल युवाओं की बात करूँ तो युवा आजकल किताब पढ़ना बेहद कम पसंद करते हैं और डिजिटली बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, तो आपने डिजिटली इसको क्यों नहीं लोगों को अपनी जो चीज़ें हैं वो बताने की कोशिश करी और किताब के द्वारा क्यों, किताब को क्यों चुना?
देखिए, किताब की एक अपना महत्व है, आप इसको जब चाहे तब आप इसे ऑन करके बैठ सकते हैं, खोल के पढ़ सकते हैं। और जहाँ तक ऑनलाइन पढ़ने की बात है, आपकी आंखों पे असर पड़ता है। बहुत सारे लोग लैपटॉप पे देखते हैं, कुछ लोग टैब पे देखते हैं, कुछ फ़ोन पे देखते हैं, कुछ यू कुछ अपने घर के डेस्कटॉप पे देखते हैं। लेकिन एक जो मज़ा किताब का होता है, नशा होता है, एक जो खुशबू होती है किताब की, वो किताब पढ़ने वाला ही जानता है। और बाकी ये है कि अब आज का टेक्निक का दौर है, तो मैंने अभी ऑनलाइन का प्रयास चल रहा है, लेकिन अभी ये मेरी पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे दस बुक छपी हैं। तो ये इसलिए है कि ताकि मैं अपना प्रोडक्ट किसी को दिखा सकूं कि मैंने ये किया है। तो बुक लिखने के पीछे रीज़न यही है। रही बात लिखने की, तो मैं आपको बता दूं, लिखने की हमें सबसे ज़्यादा समझ आई अखबार में काम करके। अगर हम अपनी तस्वीर पे कैप्शन लिखने के योग्य नहीं हैं तो हम फ़ोटो पत्रकारिता के योग्य भी नहीं हैं।
जी।
और मुझे बहुत ख़राब लगता है कि मेरी खींची फ़ोटो पे मुझे किसी से कहना पड़े इस पर कैप्शन लिखो, तो वो लेंसमैन बेकार है, वो सिर्फ एक कैमरा पर्सन है या एक एक्सरे एक्सरे टेक्नीशियन है जिसका काम बटन दबाना है। अगर वो अपनी खींची तस्वीर पे चार लाइन का कैप्शन नहीं दे सकता तो उसका फ़ोटो जर्नलिज्म में आना बेकार है। शायद यही कारण है कि अखबारों में जितने साल मैंने काम किया, मेरे आर्काइव के अंदर मेरे कैप्शन अपने लिखे हुए, जागरण में रहा तो मुझसे कम से कम आठ आठ लाइन के कैप्शन लिखाए जाते थे। मैंने राष्ट्रीय सहारा में काम किया, मैं लिखने की फ्रीडम मिली, हिंदुस्तान में रहा, मेरे आर्टिकल भी छपे, तो लिखने की प्रतिभा मुझे में थी ज़रूर, जो अखबारों ने निखारी है, डांट खा खा के मुझे सीखने को मिला।
जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात कही कि फोटोग्राफी और एक फोटो जर्नलिस्ट होने में और फोटोग्राफर होने में बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि फोटो जर्नलिस्ट जो होता है वो अपनी तस्वीरों को शब्दों शब्दों की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो तस्वीर ही बयां कर देती है सारी चीज़ें, और फोटोग्राफर सिर्फ एक कैमरा को लेकर और फोटोग्राफी करता है।
जी। जी।
तो बहुत बढ़िया लगा आपसे बात करके, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने के लिए।
जी। धन्यवाद।